तो हाँ वो बेशक तकलीफ है उसके लिए मैं नजन अदाज नहीं करूँगा वो हो सकता है वो मेरी ज्यादा तकलीफ होगा थोड़ा होगा मुझे ज्यादा लग रहा होगा वो मेरा वेक्तिगत है लेकिन हाँ हैल प्लेस तो मैं जानतों सवाल है आपका क्यूं आया है कि रिलीज करने में तकलीफ है तो हाँ वो बेशक तकलीफ है उसके लिए मैं नजन अदाज नहीं करूँगा लेकिन वो एक प्रक्रिया है जो सरकारी प्रक्रिया है और क्योंकि नागरिक हमें इस देश के तो उस प्रक्रिया के थ्रू हमें जाना ही पड़ेगा हम सब को जाना होता है जैसे आप military में लेने जाएंगे admission तो आपको दोडाएंगे आपका height chest मापेंगे तो फिल्म को यहां भी मापा जाता है कि दर्शकों जाने के पहले जो सरकार की जवाबदारी वो अपनी जवाबदारी निभाई और फिर मेरी जवाबदारी उसके बाद रिलीस करने की थे वह हुई है आम तोर पर आप देखेंगे लोकल ही रहे में जब हम जहां मैर पला वड़ा हुआ मैंने वरतों को सिर्फ बारबर के शॉप में तभी देखा है जब वो अपने बच्चे का बाल कटाने आता और वहाँ खड़ी होती है पकड़ कि वह कहीं उस तरह ना चला दे बाल ज्याद कोई बीच का एक रास्ता चुन सकते हैं जिससे फिल्म का एसेंस ना जाए लेकिन वह बीच में एमिकेबल सोलीशन पर आ गया खीशतान के लेकिन उसको एक समय लगा और क्यूंकि बहुत सारी चीज़ें होल्ड पर थी आपका और सीज जाना है आपका बाकी सब डिलेवरी जाना है अब उसके करेक्शन के बाद भी हमने कम से कम सतर असी गंटे रेगुलर काम किया है वी एक्स वालों करेक्शन का फिर डबिंग वालों और फिर सबका अपना अपना कमिटमेंट होता है वह और दूसरी फिल्मों पर भी है जो इसके साथ दिन बाद फिर रिलीज होन है उनके दो काम उलड़ी चल रहे हैं अब किसी के पास भी एक हजार का स्टाफ नहीं होगा कि पांसो हमेशा स्पेर में रखता होगा कि चलो सेंसर का कुछ करेक्शन आया कर दो और फिर रिलीज का डेट भी है वह आपने अनॉंस कर दिए उसके पैसे खर्चोंगे बढ़ा हूं तो महां एक लड़का था मताव तो सर है लड़का इसलिए कौंगा हमारे लिए लड़का ही था हूं मुझसे 10-11 साल बढ़ा शामपत यादो करके वह भी टीचर है BMC में उसने रिकॉर्ड ब्रेक किया था उस टेंथ का हमारे उलास नगर में वह उसका परसंड कि आजाओ देखने के लिए फिल्म तो इस बार स्क्रीनिंग कुई तो मैंने इसको बुलाया है तो एक दम पीछे कोने में था कुई थोड़ा शर्मीला आदमी है तो थोड़ा पीछे से आया और उसने धीरे से ना ऐसा एक्याउन रुपया मेरे हाथ पे रखा तो मुझे ल प्रेम कर लूँगा जीवन भर के लिए कि वो सबसे बड़ी कमाई थी क्योंकि मैं उसको देखकर ही मैंने पढ़ना सीखा सब कुछ गया उसने आज वो रिटरन कर दिये उसने कहा कि मैं नतमस्त हूं तेरे इस काम के सामने सारा श्रे तो देखिए उन्हीं को जाता है मैं ए दूसरी लीक की कमर्शल फिल्म है मेरा उस पर कोई कहना उस पर मेरा जमता भी नहीं कि मैंने सुतर का सिनमा किया नहीं है लेकिन उसके साथ साथ क्योंकि और भी देखिए स्टार काम करते हैं लेकिन उनका इस तरफ का रुजहान आपके लिए जीरो होगा लेकिन इनका कोई मतलम नहीं रह जाता हर फिल्म आपको एक हाय देती है कि मैं यह क्यों करूँ फिल्म सवेरे उटके मैं सेट पर जाऊं क्यों आज इसके बहुत पहले ही एक दिन गले लगा लिया था और मतलब आप बच्पन में जिनकी फिल्में देखके आप हस रहे हों जिसका जिनकी मीमिकरी आपने की वह कॉलेज में और वह वेक्ति अपने घर पे ऐसे अपने कुर्सी से उतर के आता है और उसने गले लाके बोला कि बहुत अच्छी फिल्म मनाई है आपने सर बहुत अच्छी फिल्म मनाई है वो मुझे लगता है वो आप करोड़ों और अर्वों और खरवों रूपने से भी नहीं पासकेंगे वो अन्मूल है